आज हम बात कर रहे हैं एक खास बीमारी के बारे में जहां हमारे पैरों पर और हाथों पर और फेस पर भी कभी-कभी स्वेलिंग दिखाई देती है, सूजन आ जाती है, सूज करके वो एक तरीके से फूल जाता है। स्पेशली पैर में फीट्स जो होते हैं, यहाँ पैर के तलवे जो होते हैं वो फूल करके सूजन से भर जाते हैं। तो वो क्यों हो जाता है, इसके पीछे रीज़न क्या है? ट्रीटमेंट आपने करवा लिया, एलोपैथिक मोड ऑफ ट्रीटमेंट की मेडिसिन ले ली, जब तक आप मेडिसिन लेते हैं तब तक क्या होता है कि आपको आराम रहता है, यूरिन पास आउट होता रहता है, आपको यूरिन की इच्छा होती है, यूरिन आप करने चले जाते हैं, लेकिन जैसे ही आपने मेडिसिन स्टॉप करी या मेडिसिन ले भी रहे हैं तो कुछ दिनों बाद वो जस की तस स्थिति बनी रहती है, यानी कि Oedema स्वेलिंग जो है वहाँ से नहीं और बनी हुई रहती है और ये बढ़ती ही जाती है। तो कौन-कौन सी खास Homeopathic medicine है जिससे हम परमानेंटली, क्योंकि Homeopathy में विदाउट एनी साइड इफेक्ट और विदाउट एनी हार्मफुल ट्रीटमेंट के हम परमानेंटली डिजीज़ को क्योर कर सकते हैं। और ये सारी मेडिसिन जो हैं वो प्रूव्ड हैं कि इडीमेटिक कंडीशन को और स्वेलिंग को दूर कर सकती है और बहुत ही जल्दी हम उस बीमारी से बाहर निकल सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं, वीडियो पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा, क्योंकि हमारा नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं, Oedema क्यों हो जाता है, क्या इसके पीछे बेसिक रीज़न रहते हैं, कहीं Kidney तो ख़राब नहीं होगी, Kidney पर लोड तो नहीं आ रहा या कोई और रीज़न है। क्योंकि सबसे पहले जब Doctor के पास जाते हैं तो वो यही कहता है कि आपका यूरिन फंक्शन टेस्ट करवा लेते हैं एक बार, यानी Kidney प्रॉपर वे में काम कर रही है या नहीं कर रही है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr.Abhishek, आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने होम्योपैथिक यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं एडिमेटिक कंडीशन, Oedema, जो हमारे फेस पे, हमारे एक्सट्रीमिटीज़ पे, हाथों और पैरों पर ज़्यादा देखने को मिलता है। Oedema जो है होगा कि आपने फूल करके जब वो गद्दी नुमा स्ट्रक्चर में जब पार्ट आ जाता है, जैसे हाथों पे Oedema है या पैरों पर है, जब वो फूल जाता है और जब फिंगर से उसे प्रेस किया जाता है, अगर वहाँ गड्ढा बन जाता है तो वो Putting oedema कहलाता है। और अगर गड्ढा वापस से भर जाता है, यानी बनता नहीं है, आपने दबाया प्रेस किया लेकिन वो नॉर्मल है, तो वो नॉन Putting oedema कहलाता है। पर दो तरह का होता है, पिटिंग और नॉन Putting oedema. अब बात आती है कि Oedema हमारे बॉडी पार्ट के हिसाब से जहाँ जहाँ Oedema हो रहा है वहाँ वहाँ उस प्रकार के हिसाब से भी इसका नाम अलग-अलग है। जैसे एक्सट्रीमिटीज़ पे अगर हो रहा है, यानी कि हमारी बॉडी के सेंट्रल मास से लेकर के दूर हमारे पैरों पे, हाथों पे अगर Oedema है तो वो पेरिफेरल Oedema कहलाता है, यानी शरीर से दूर वाला Oedema. लंग्स में अगर हो जाता है तो वो पल्मोनरी Oedema कहलाता है, यानी लंग्स में भी स्वेलिंग आ जाती है, वहाँ पर भी पानी भर जाता है और फ्लूइड एक्युमुलेशन के कारण से वो पफी स्वेलिंग होती है, यानी कि कोई ना कोई फ्लूइड एक्युमुलेशन हो गया और उसी वजह से जो है वो पफी स्वेलिंग आई है, ड्रॉप्सी भी कहते हैं। दोस्तों कि ये होता क्यों है, क्या रीज़न है इसके पीछे कि Oedema होने के चांसेस देखे जाते हैं। तो राइजिंग फैक्टर जो होता है इसके पीछे वो एक्सेसिव यूज़ ऑफ सॉल्ट। देखिए ज़्यादा अगर नमक का यूज़ करेंगे, नमक से बनने वाली खास Homeopathic medicine का भी वीडियो हमारे चैनल पे है, नमक के दुष्परिणाम का भी वीडियो हमारे चैनल पे है, तो आप जाके देख सकते हैं। अगर हम ज़्यादा नमक का यूज़ करते हैं तो नमक का प्रॉपर्टी होता है कि वो एक्युमुलेशन करता है वाटर को जहाँ पर भी फ्लूइड होता है या लिक्विड होता है उसको इकट्ठा करने का काम करते हैं। के अंदर सॉल्ट को बढ़ा लेते हैं तो हमारे अंदर Oedema या फ्लूइड जो है वो इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। तो एक सबसे कॉमन रीज़न है कि excessive use of salt. Salt अगर हम ज़्यादा यूज़ करेंगे तो Oedema होने के चांसेस बने ही बनेंगे। सीटिंग और स्टैंडिंग पोजीशन में अगर हम लंबे समय तक बैठे हुए रहते हैं एक ही स्ट्रक्चर में, यानी कि अगर बैठे रहने का काम है या फिर जो है हमें खड़े रहने का काम है और वो लंबे समय से बना हुआ है, तो ग्रेविटी की वजह से हमारे अंदर फ्लूइड एक्युमुलेशन होने लगता है, क्योंकि हमारे अंदर वेरिकोज वेंस, वेरिकोज वॉल्स जो होते हैं वो प्रॉपर वे में काम नहीं कर पाते हैं, तो फ्लूइड और ब्लड जो होता है वो ग्रेविटी के अगेंस्ट नहीं जा पाता है जब पर्सन लंबे समय से एक ही पोजीशन में बैठा रहे या फिर खड़ा रहे। तो ये जो छोटे-छोटे, अ, कारण हैं, इन्हीं से कहीं ना कहीं जा करके हमें और फर्दर डिजीज़ होना या और हमारे सिस्टम जो है वो प्रॉपर वे में काम नहीं कर पाएगा। आगे हम देखेंगे कि किस तरीके से Kidney पर भी इसका इफेक्ट आता है। तीसरा रीज़न जो है वो है मेंसेस से पहले, यानी कि प्री मेंस्ट्रुअल डेज में या मेंसेस से पहले जो है फीमेल के अंदर फीट्स के अंदर, लेग्स के अंदर स्वेलिंग दिखाई देती है। तो ये जब मेंसेस में आने से पहले हार्मोनल इम्बैलेंस होता है तो उसी वजह से जो है हमारे पैरों में स्वेलिंग दिखाई देगी और वो स्वेलिंग जो होगी वो एक तरीके से पफी स्वेलिंग होगी और वहाँ पर फ्लूइड एक्युमुलेशन, जैसे कि पैर, अ, फीमेल से भी आप बात करेंगे या पूछेंगे तो उनकी स्वेलिंग जो होगी वो बिफोर या during menses, specially before menses ही रहेगी। मेंसेस आने से पहले ही पैरों में सूजन दिखाई देती है। दोस्तों कि अगर डाइट के अंदर प्रोटीन प्रॉपर मात्रा में नहीं ले रहे हैं, प्रोटीन की कमी हो गई है और डाइट प्रोटीन से भरपूर नहीं है, तो भी हमें देखा गया है कि वहाँ Oedema होने के चांसेस रहते हैं। ऑबिसिटी बनी हुई है, लंबे समय से मोटापा है, तो भी Oedema की कंडीशन उन पेशेंट में देखने को मिलेगी। ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी में भी जो होता है वो वेट की वजह से, एक्सेसिव वेट की वजह से जो होता है वो Oedema की कंडीशन पैरों में, तलवों में देखने को मिलती है। अब आता है कि एलोपैथिक मोड ऑफ ट्रीटमेंट, कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं जो non steroidal anti inflammatory drugs special होती हैं, जो जिसके यूज़ से Oedema की कंडीशन पैदा हो जाती है, यानी कि स्वेलिंग हो जाती है आपके फेस पे, आपके हाथों पे या आपके पैरों के अंदर। अगर कोई मेडिकेशन चल रहा है तो प्लीज़ उसे चेक कर लें। Kidney डैमेज या किडनी फंक्शन टेस्ट जो है, जो Kidney काम कर रही है, किडनी फंक्शन जो है वो प्रॉपर वे में नहीं हो रहा है, यानी Kidney अपना काम प्रॉपर वे में नहीं कर पा रही है, Kidney डैमेज हो चुकी है, Kidney में कोई यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है या जो भी प्रॉब्लम आ रही है, स्टोन, मल्टीपल स्टोन बन चुके हैं, तो Kidney का filtration, urine filtration proper way में नहीं हो रहा है, तो वो जो डैमेज हुआ है या वो जो प्रॉब्लम Kidney के अंदर आई है तो उसकी वजह से डीमेटिक कंडीशन या Oedema पैरों के अंदर स्पेशली दिखाई देने को दिखाई देने को मिलता है। बात आती है कि कार्डियक या हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम के साथ। अब जहां हार्ट इन्वॉल्व है या सर्कुलेशन प्रॉपर वे में नहीं हो रहा है, वेरिकोज वेन की स्थिति आ चुकी है, वेरिकोज वेन बढ़ चुकी है, पैरों की नसें अगर फूल चुकी है, फूल करके वो मोटी हो गई हैं और उसी ग्रेविटी की वजह से फ्लूइड जो है वो नीचे इकट्ठा होना शुरू हो गया है, तो वहाँ पर पैरों के अंदर सूजन दिखाई देगी। कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो क्रिटिकल हैं, जैसे कैंसर कंडीशन है, तो वहाँ पर भी हाथों, पैरों और चेहरे पर सूजन दिखाई देगी। या लीवर फंक्शन टेस्ट, या लीवर जो है वो पूरी प्रॉपर वे में फंक्शन नहीं कर रहा है, फैटी लीवर की कंडीशन आ जाती है, या एक्सेसिव यूज़ ऑफ अल्कोहल या एब्यूज़ ऑफ अल्कोहल की वजह से भी Oedema या स्वेलिंग हमारे हाथों पैरों में और फेस पे दिखाई देने को लगती है। तो ये दोस्तों खास कारण थे जिससे हमें पता चल रहा है कि हमें Oedema की कंडीशन आज हमारे में क्यों हुई है। तो अगर इनमें से कोई रीज़न है तो Oedema इन्हीं की वजह से हुआ है और इन्हीं के कारण से वो एडिमेटिक कंडीशन आई है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि क्या ऐसे रीज़न है या कौन सी Homeopathic medicine है या कौन सा होम्योपैथिक मैनेजमेंट है जिससे हम परमानेंटली इस Oedema की कंडीशन से बाहर निकल पाएँ और जो स्वेलिंग आई है उससे छुटकारा पा पाएँ। होम्योपैथिक मैनेजमेंट की बात करें तो होम्योपैथिक बहुत ही कारगर है इस डिजीज़ से, Oedema से, Oedema की हर कंडीशन से बाहर निकलने के लिए, क्योंकि जहाँ एलोपैथिक मोड ऑफ ट्रीटमेंट की मेडिसिन काम करना बंद कर देती है या कुछ हफ्तों तक, महीनों तक आपने उसे यूज़ करके देखा, लेकिन चंद शुरुआती चंद दिनों में तो आपको बहुत आराम था, आपकी स्वेलिंग चली गई थी, आपको यूरिन के लिए, मिक्चुरेशन के लिए बहुत यूरिन भी आ रहा था, आपका जो फ्लूइड था वो यूरिन के थ्रू बाहर जा रहा था, लेकिन उसके बाद यूरिन तो हो रहा है फॉर्मेशन, यूरिन का, यूरिन से फ्लूइड भी बाहर जा रहा है, लेकिन Oedema या स्वेलिंग बनी हुई है, तो वहाँ कोई आपको फ़ायदा नहीं होता। तो उसी जगह Homeopathy की खास मेडिसिन हैं जो आपको परमानेंटली Oedema की कंडीशन से छुटकारा दिला देगी। तो दोस्तों शुरू करते हैं उन खास Homeopathic medicine के बारे में। तो बात करते हैं सबसे पहली मेडिसिन। आपने कभी देखा होगा आफ्टर सर्जरी, अगर कोई माइन्यूट सर्जरी हुई है, कोई मेजर सर्जरी भी हुई है, तो जब पेशेंट को आप देखते हैं सर्जरी के तुरंत बाद, तो आप देखेंगे कि पूरी बॉडी के अंदर स्वेलिंग आ जाती है, पूरी बॉडी जो होती है स्पेशली फूल कर सूज जाती है। वो इसीलिए होता है कि जब सर्जरी होती है तो लिम्फ नोड्स और फ्लूइड जो है वो लिम्फ नोड्स के बीच में इकट्ठा होना शुरू हो जाता है और फ्लूइड एक्युमुलेशन की वजह से ही पूरी बॉडी के अंदर स्वेलिंग बन। यहाँ पर स्पेशली काम करती हैं तीन खास मेडिसिन। आफ्टर सर्जरी आर्निका सबसे टॉप पे आती है, या आफ्टर इंजरी आपको कहीं चोट लगी, एक्सीडेंटल इंजरी हुई और स्वेलिंग हो गई, तो वहाँ आर्निका, या आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि अब क्या करें, तो आर्निका, रूटा, ये दो ऐसी खास मेडिसिन है। और अगर स्वेलिंग के साथ साथ आपको पेन भी सीवियर रहता है तो सिम्फाइटम, और पेन आफ्टर इंजरी या आफ्टर सर्जरी तो सिम्फाइटम और आर्निका और रूटा, इन तीनों को ही हमें 200 पोटेंसी के अंदर लेना है और तीनों ही मेडिसिन को दिन में चार बार आधा कप गुनगुना पानी में दो दो ड्रॉप मिला करके पीनी है। दोस्तों ये एक कॉम्बिनेशन था जिससे हम आर्निका, सिम्फाइटम और रूटा, इन तीनों के अंदर स्वेलिंग है, इन्फ्लामेशन की कंडीशन है, पेन है, दर्द है, Oedema, Oedema, Putting oedema हो या नॉन Putting oedema हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्वेलिंग आपकी डिसअपियर हो जाएगी। अब बात करते हैं उन खास पांच Homeopathic medicine की। पहली मेडिसिन आती है एपिस। एपिस बहुत अच्छी टॉप मोस्ट मेडिसिन है आपकी Oedema की। वो आपके फेस पे हो, आपके आई बॉल के चारों ओर हो, आंखों के चारों ओर हो, फेस पे हो, हाथों पे हो, पैरों पे हो, या शरीर में कहीं पर भी Oedema हुआ है या ऑल ओवर द बॉडी में Oedema हो गया, तो Apis 200 की चार डोज दिन में लेनी है, दो ड्रॉप आधा कप गुनगुना पानी के अंदर। जब तक वो सारा Oedema डिसअपियर ना हो जाए तब तक आपको उसे यूज़ करना है, क्योंकि एपिस का पेक्यूलियर सिम्टम है swelling with inflammation, with pain, with burning, with itching. तो जो सिम्टम्स Oedema के अंदर हैं भले ही रीज़न कुछ भी हो, एपिस उससे दूर करने का काम करती है। लेकिन कोज के साथ साथ अगर हम मेडिसिन को देते हैं तो हम ये देख पाएंगे कि उसके साथ फर्दर कौन सी मेडिसिन चलानी है, तो उसमें हमें आसानी होगी डिजीज़ से जल्दी से जल्दी बाहर निकलने के लिए। दूसरी मेडिसिन की बात करते हैं रस टॉक्स। टॉक्स बहुत अच्छी मेडिसिन है जहां आई लिड्स के चारों ओर स्वेलिंग आ जाए, या तो अपर आई लिड से या लोअर आई लिड से, तो वहाँ रस टॉक्स 200 की दो डोज काफ़ी है आपको आई लिड्स की स्वेलिंग से बाहर निकालने के लिए। दोस्तों हम बात करते हैं तीसरी खास Homeopathic medicine की, जिसका नाम है arsenic alb. Arsenic alb medicine बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है हमारे को Oedema की कंडीशन से या स्वेलिंग की कंडीशन से बाहर निकालने के लिए। यहाँ पर पैरों में, फेस पे और स्वेलिंग जो है वो एक्सेसिव थ्रस्ट के साथ आ रही है, यानी कि प्यास भी उसे बहुत लग रही है, बहुत पानी पी रहा है वो, और साथ ही साथ उसके स्वेलिंग भी बढ़ती जा रही है, तो पानी वाटर इंटेक भी कर रहा है और स्वेलिंग बढ़ रही है, तो वहाँ खास मेडिसिन है आर्सेनिक एल्ब थर्टी में। थर्टी में इसकी चार डोज लेनी है, आपको स्वेलिंग की कंडीशन से बाहर निकालेगी। चौथी मेडिसिन आती है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम मेडिसिन बहुत ही अच्छी है, आपकी Kidney को भी बहुत अच्छे से उसको फंक्शन में लाने का काम करेगी। किडनी स्टोन हो गया है, मल्टीपल स्टोन हो गए तो उसे दूर करेगी। लाइकोपोडियम लेफ्ट साइडेड रेमेडी है, लेफ्ट साइड की Kidney में भी काम करती है और राइट साइड में भी, लेकिन लेफ्ट साइड के स्टोन में स्पेशली काम करती है। किडनी स्टोन के साथ साथ, किडनी फंक्शन के साथ साथ, किडनी फंक्शन को सुधारने के साथ साथ अगर स्वेलिंग के साथ साथ पैरों की स्वेलिंग के साथ वहाँ पस निकलने लगे या कोई फ्लूइड डिस्चार्ज होने लगे स्वेलिंग के साथ साथ, स्पेशली पैरों में स्वेलिंग हो रही है, वहाँ से कुछ फ्लूइड निकल रहा है, तो वहाँ खास लाइकोपोडियम 200 की चार डोज लेनी है दिन में, दो दो ड्रॉप आधा कप गुनगुना पानी के अंदर। यानी अल्सर फॉर्मेशन हो चुका है, पस बन गया है या पस नहीं बना है, पीला डिस्चार्ज नहीं हो रहा है, तो कहीं फ्लूइड निकल रहा है, चिपचिपा है या विदाउट स्टिकी टाइप है, कोई भी पानी जैसा लिक्विड निकलने लगे तो वहाँ पर हमें लाइकोपोडियम चार डोज लेनी है। अब बात करते हैं लास्ट और ख़ास Homeopathic medicine जिसका नाम है पल्सेटिला। पल्सेटिला दोस्तों थर्टी पोटेंसी से टू हंड्रेड पोटेंसी तक हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ वेरिकोज वेन की स्थिति अगर बनी रहती है, Oedema है और स्पेशली लेग्स के अंदर वेरिकोज वेन है, वेरिकोज वेन जो वेन्स हैं थाई तक जो जा रही हैं वेन्स नीचे काफ मसल से, वहाँ स्वेलिंग आ चुकी है। वो वेंस जो होती है फूल करके मोटी हो गई है, यानी कि आप देखेंगे तो आपकी जो लिटिल फिंगर है इतनी मोटी टेंडर हार्ड हो चुकी है, तो वहाँ पर पल्सेटिला बहुत ही अच्छा काम करती है। 200 की पोटेंसी में दिन में चार बार यूज़ करिए, आपको स्वेलिंग की कंडीशन से हमेशा हमेशा के लिए ये बाहर निकाल देगी। दोस्तों एक बार और कंसल्ट करना चाहता हूँ मैं कि आपकी पिक्यूलियर Homeopathic medicine निकलना, जो अभी तक हमने बात करी वो थेरेपेटिक पॉइंट ऑफ व्यू थी, यानी कि एक कॉमन सिम्टम्स थे स्वेलिंग के, क्यों होती है, किस रीज़न से होती है, उनकी कुछ चुनिंदा मेडिसिन। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि यही मेडिसिन हर पर्सन में काम आए, क्योंकि उस पर्सन की उसकी अपनी Homeopathic medicine जो उसके सिम्टम्स पे आधारित होगी वो उसे तुरंत किसी भी बीमारी से बाहर निकालने के लिए कारगर है। अब बात करता हूँ कि अगर जैसे आपको समझाऊं मैं तो वो मेडिसिन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अगर किसी पर्सन को सर्जरी से डर, डर लगता है, मान लीजिए मुझे सर्जरी से डर लगता है, तो मुझे डर है सर्जरी से, तो वहाँ पर रूब्रिक बनता है फियर इंजर्ड ऑफ बीइंग, यानी कि मुझे डर लग रहा है किसी भी इंजरी से, सर्जरी से मुझे डर लग रहा है, तो वहाँ मेडिसिन अलग हो जाएगी।
भले डिजीज़ कुछ भी है लेकिन मेडिसिन अलग हो जाएगी, क्योंकि ये मेडिसिन काम करेंगी लेकिन हो सकता है कि काम नहीं करें, तो वहाँ उस पर्सन की पर्टिकुलर इंडिविजुअल मेडिसिन होना काफ़ी ज़रूरी है। क्योंकि मेरे व्हाट्सएप पे भी बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं कि Doctor साहब क्या हम ये मेडिसिन या सर मैं ये मेडिसिन ले सकता हूँ कि आपने बताई है, तो प्लीज़ उस मेडिसिन को आप किसी होम्योपैथिक फिजिशियन से गाइड में, उसकी गाइडेंस में लेंगे तो आपको ज़्यादा फायदा होगा। Thank you. और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे बेल आइकन को दबाइए ताकि हेल्थ रिलेटेड, होम्योपैथिक रिलेटेड और बिल्कुल प्योर होम्योपैथिक रिलेटेड नॉलेज आपको मिलती रहेगी। Thank you.